हाई बीटवल एंजल्स वेल्गन दिवाइन फैमली राधे राधे जैशे किष्णा आप से अच्छे होंगे खुश होंगे स्वास्थ होंगे तो देख लेते हैं आज के लिए रीडिंग तो यहां पर है मेरे पास 30 गार्ड आप किसी एक कार्ड को भी चूश कर सकते हूं या फिर पूरी रीडिंग को भी देख सकते हूं तो मैं स्टार्ट करती हूं यहां पर eight of pentacles से eight of pentacles जो कार्ड है आप किसी प्रोजेक्ट पर या किसी भी किसी भी तरह का अपने वर्क प्लेस पर आज आप फोकस कर पाओगे बहुत सारा हार्ड वर्क कर पाओगे और यहाँ पर मेसेज ये भी है कि आपको अपनी सिटिंग जैसे आप बैठते हो लॉंग टर्म तक आपको उस पोजीशन में नहीं बैठना क्योंकि आपके कहीं न कहीं शाद बैक पेन होती है उसके बाद तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आप कहीं न कहीं comfortable जगां हो या फिर आप इतनी जादा bent होकर काफी देर तक काम ना करें ऊस वज़े से आप शायद बैक पेन होती है यहां पर आप, यह मुझे वो भी लग रहा है कि जहां पर आप बहुत देर से मेहनत करना चाहते थे, लेकिन कहीं न कहीं आपको time या energy नहीं मिल पा रहे थे, तो किसी तरह के idea हो सकता है, किसी तरह के अभी ये नया आपका career project हो सकता है कोई job हो सकती है जो अभी आपने interview जो आपकी dream job है उसके लिए आप मेहनत कर रहे हो जैसे students हैं वो आपने exam के लिए बहुत जादा मेहनत करते हैं तो यहाँ पर आप बहुत अच्छे से आज अपना focus कर पाओगे जो भी आप achieve करने की कोशिश कर रहे हो या जिसके उपर भी आप मेहनत कर रहे हो यहाँ पर है या जो Krishna message है वो आप लोगों के लिए यह है कि आपकी prayers तब answer नहीं की जाती जब आप मांगते हो या पूछते हो लेकिन जब आप अपने आपको challenge करते हो जब आप फल के उपर की क्या होगा outcome के उपर focus ना करके आप अपना पूरा focus और energy को उसके उपर लगाते हो यानि की action लेते हो अपना पूरा ध्यान अपना पूरा you know passion interest उस काम में डालते हो अपनी पूरी efforts अपना best जो है उस काम को देते हो तब आपको definitely आपकी prayers के answer मिलते है तो में यह भी लगता है कि जो abundance के लिए wait कर रहे थे तो यह आपका जो भी आप काम कर रहे हो या मेहनत कर रहे हो वो आपको success दिला आएगा क्योंकि obviously यहाँ पर pentacles हैं आप research यहाँ पर research और books भी है कुछ आपको किसी तरह की guidance चाहिए किसी तरह की answers चाहिए जो आप ढून रहे हो उसके लिए आप आपका दिल करेगा कि आज आपको मुझे वो answer चाहिए और मुझे आपने आपको isolate रहने का ताकि आप काम कर सको ढून सको उन answers को उस guidance के साथ connect हो जो आपको right now की जरूरत है आपकी और वो आपको मिल भी जाएंगे तो आप आज mind से निकल के अपनी उसके साथ communicate करने वाले हो अपनी inner guidance के साथ अपनी inner guru के साथ connect होने वाले हो वहीं से आपको answers भी मिलेंगे या फिर वो answers आपको युनिवर्स आपको वो guidance और answers जरूर देग अगर आप books read कर रहे हो research कर रहे हो क्योंकि यहाँ पर important information भी है तो आपको alignment में आना you know उस information की वो अपने आप आप तक भेज दी जाएगी किसी ना किसी रूप में जिसको आप ढूंड रहे हो तो आज आपका दिल करेगा कि आपको थोड़ा समय लेना है break लेनी है और अकेले जाना है meditate करना है या मुझे इस topic के बारे में जानना है मुझे guidance चाहिए मुझे research करना है तो इस तरह का आपका दिल कर सकता है जो आपको help करेगा आपके answers देने में आपको guidance के साथ connect करने में यहाँ पर किषना message यह है कि बहुत beautiful message है क्योंकि बहुत अच्छे से जा रहा है इ इस card के साथ की break लेना meditate करना उतना ही important सांस लेने जितना ही important है क्योंकि सांस लेने से हमें हमारी body का oxygen मिलती है और जब हम लोग meditate करते हैं तो हमारी mind को जो है peace मिलती है तो उस peace से जुड़ना आपको आपके लिए वो सारे answers और guidance available करवाएगा next चलती है पर five of pentacles से जिस तरह के solutions आप ढूंड रहे थे suppose आप किसी तरह की lack वाली position में थे इस five of pentacles वाली position में थे आपको लग रहा था कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है या मैंने ऐसा क्या किया है तो हो सकता है कि आप mind logic mind को बहुत जादा धूंड रहे थे solutions आपके पास हमेशा सही थे तो आज आपका दिल करेगा उन solution के साथ काम करनेगा क्योंकि वो ही solutions आपको इस five of pentacles से बहार निगाल सकते हैं यानि कि अब आप समझ गए हो कि मुझे logic mind से काम नहीं करना जो मुझे universe समझाने की कोशिश कर रहे हैं या guidance कर रहे हैं इस five of pentacles की position में क्यों मैं यहाँ पर हूँ तो आज आपका दिल करेग उन options उन choices उस guidance के साथ काम करने का जो आपको इस situation से बहार निकालेगी यानि कि यहाँ पर ego mind की death हो चुकी है आप समझ गए हो कि आपका जो logic mind है उस वज़े से आप वो solution नहीं देख पा रहे हो या उन solution के साथ काम नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपका logic mind आपको law नहीं कर रहा था लेकिन आज आप अपने आप चेंज लेके आओगे अपने आप खुद को चेंज करोगे उस पर focus करोगे जो भी आपको यहाँ पर answers या guidance दी जाएगी उसके साथ आप उन solution के साथ आगे बढ़ोंगे क्रिशन मेसेज आप लोगों के लिए यह है कि आप outer world में peace नहीं ढून पाते जब तक आप अपने inner peace तो यहीं आँँ पर inner peace लेके आना यानि की inner peace लेके आना यानि की logic mind से निगलना तभी आप धीरे धीरे ego को भी buy करते हो और humble हो जाते हो और सुन पाते हो जो भी कृष्णा आपकी तरफ जो भी help भेज रहे हैं और solutions भेज रहे हैं उनके साथ आप connect हो पाते हो जब आप logic mind को एक तरफ रख देते हो आज के निए channel messages यह हैं babysit yourself तो आप देख रहे हो यहाँ पर आप अपने उपर ही आपका focus है अपने आपको क्या चाहिए आपको कौन सी guidance चाहिए कहाँ पर focus करना चाहते हो तो आज आपको अपने आपको ही babysit अपना आपका ही ध्यान रखना है important information है जो शायद आप books और research यहाँ पर ढूंड रहे हो heart की healing है यहाँ पर किसी ना किसी रूप में कुछ ऐसी energy available है आपके लिए जो आपके heart को heal करेगी यहाँ पर meditate करना जो hermit को दिखा रहा है freedom है यहाँ पर freedom शायद इस energy से बाहर निकला है इस lack वाली energy से आप free हो रहे हो यहाँ पर excitement रहेगी enthusiastic रहोगे आज आप अपनी life को लेके positive रहोगे कि भी आपको solutions मिल रहे हैं answers मिल रहे हैं guidance मिल रही है आपको क्या करने के लिए lost and found तो कहीं न कहीं अगर आप यह abundance किसी भी तरह की health की wealth की spirituality की अगर कुछ किसी तरह की energy या कोई चीज आपकी खो गई थी तो आज आपको वो मिल सकती है वापस या आपका passion आपको कोई project जो आप को लगा आप नहीं कर पाओगे तो किसी तरह की emotions थे आपके connected आप वापस आपको मिल जाएंगे I love your life feminine side है जो feminine side हम लोगो suggest करती है खुद को प्यार करो यहाँ यहाँ पर babysit yourself खुद को प्यार कीजिए और जो भी आप काम कर रहे हैं उसके ओपर पूसको भी nurture कीजिए और साथ में you know intuition को सुनिये learning है यहाँ पर कुछ ना कुछ आप सीख भी रहे हो जैसे मैंने students के लिए बोला मेहनत कर रहे हूँ आप sun floor की energy जो हम लोगों को दिखाती है बहुत positivity जो you know इस तरह का कोई energy या इस तरह का कुछ दिन में हो जाना जो खिल गया उस वज़े से heart ही ली है यहाँ पर जो आपके face पे एक smile लेके आ गया दुबारा से आप जो positivity वापस आपके पास आ गयी कुछ ऐसा हुआ जिससे आपका stress दूर हो गया इसा कुछ हो सकता है clear communication है जो मुझे लगता है कि clear communication आपका Krishna के साथ अपनी guides के साथ अपनी spiritual team के साथ clear communication है spiritual team के साथ जिस वज़े से आपको सीधे answers आ रहे हैं यहाँ पर books, research, enthusiasm, purpose हैं यहाँ पर कोई ना कोई आपको लोगेगा कि आज मुझे यह काम करना है तो आप purpose ढून लोगे उसमें here है और बालों का आपको ध्यान रखने की जूरत है यहाँ पर है dream तो कहीं न कहीं dream में भी आपको यह answers और solution मिल सकते हैं आज के लिए आप लोगों के लिए fortune cookie message है कि you will soon be given good advice तो यह बहुत अच्छे से इसके साथ जा रहा है जो बहुत तेर से यूज नी किया मैंने ये deck जो है hidden truth तो आज इसमें से मैं आपको final message देने वाली हूँ the most wonderful adventure always happens at this very moment connect to the present and the magic will start तो positive रहिए और present moment में रहिए ठीक है जो भी आप करना चाते हो adventure उस present moment में ही possible है ना कि वो past मेन या future के लिए आप कर सकते हो तो magic अपने आप start हो जाएगा जो बहुत beautiful आज के लिए message निकला है आप लोगों के लिए तो ये थी आज के लिए reading थैंकी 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 so much for watching please like share subscribe जूर करे मेरे channel को और comment section में जुरू बताएं आपको ये reading कैसी लगी है और साथ में personal reading के लिए tarot सीखने के लिए चक्रा healing course के लिए और heal your life with the angels ये जो वे courses provide करती हूं इन courses में से कोई भी आप courses लेना चाते हैं तो आप मुझे contact कर सकते हैं मेरे whatsapp number पर या email address पर thank you thank you thank you so much for watching and have a blissful day bye for now